नमस्कार दोस्तों and welcome to the wizard info defence. तो दोस्तों दो बड़ी खबरें निकलकर सामने आ रही है डीआरडीओ की तरफ से। पहली खबर है AMCA के बारे में और दूसरी खबर है पाइथन फाइव सैम मिसाइल के बारे में। तो दोस्तों नज़र डालते हैं पहली खबर पर। तो दोस्तों जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में अपने बताया था कि जल्द से जल्द जो AMCA का नया प्रोटोटाइप है 2021 में ही मिल जाने की संभावना है। और दोस्तों उसको ध्यान रखते हुए डीआरडीओ और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड मिल करके काफ़ी जोर शोर पर सभी काम कर रहे हैं। और दोस्तों कुछ नई अपडेट निकल कर सामने आई है AMCA के बारे में, जिसमें कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की इंस्टॉलेशन भी की जा रही है। तो दोस्तों आपको बता दें कि जो खबर निकल कर सामने आ रही है कुछ Defence एनालिस्ट से कि जो AMCA का नया प्रोटोटाइप है उसमें अब ऑटो पायलट का मोड भी रखा जाएगा। तो दोस्तों आपको बता दें कि जो नॉर्मल प्लेन होते हैं उसमें एक ऑटो पायलट होता है जो कि नॉर्मली सिर्फ प्लेन को उड़ाने का काम करता है। मगर दोस्तों जो AMCA है वो एक फाइटर जेट की कैटेगरी में आता है और दोस्तों ये एक फिफ्थ जनरेशन का फाइटर जेट होने वाला है, इसलिए इसको काफ़ी ज़्यादा एडवांस्ड बनाया जा रहा है। तो दोस्तों आपको बता दें कि अब इसमें एक नए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए एक ऑटो पायलट को इंस्टॉल करने की खबरें आ रही है, जो कि फाइटर जेट को एक तरीके से मैनुअली जैसे पायलट चलाते हैं उस तरीके का एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इसमें रहेगा, जो कि प्लेन को कंट्रोल करेगा और साथ ही ऑटो पायलट के जरिए वो लैंडिंग कराने में भी सक्षम होगा। तो दोस्तों इससे फ़ायदा यह होगा कि यदि पायलट को कोई प्रॉब्लम क्रिएट होती है वार जोन में तो जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है उसको कंट्रोल कर लेगा। अब दोस्तों इस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का फ़ायदा यह होगा कि अब इसका इस्तेमाल जो एयर रिफ्यूलिंग में भी किया जाएगा, क्योंकि दोस्तों आपको बता दें कि जब फाइटर जेट को रिफ्यूल करना होता है आसमान में उड़ते हुए किसी एयर प्लेन टैंकर के ज़रिए, तो इसमें प्रॉब्लम क्रिएट होता है कि यदि जो पायलट है बैठा हुआ है जो फाइटर जेट को उड़ा रहा है, यदि थोड़ी सी भी मिस्टेक करता है तो काफ़ी बड़ा हादसा होने का चांसेस बढ़ जाता है। मगर दोस्तों जब इसमें एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंस्टॉल हो जाएगा तो वो एक तरीके से एयर रिफ्यूलिंग से लेकर के सभी तरीके के काम करने में सक्षम होगा। और दोस्तों आपको बता दें कि इससे फ़ायदा होगा जो कि जो क्रैशेस है, एक्सीडेंट है, उसको बचाने में सक्षम होगा और यदि पायलट को कोई प्रॉब्लम होती है तो वो सीधे ऑटो पायलट पर कर देगा। और दोस्तों इसके बाद इस जो फाइटर जेट नया, इसमें एक और अपडेट निकल कर सामने आई है कि जो इसमें अब एक तरीके का हेल्थ चेकअप भी रहेगा, क्योंकि दोस्तों आपको बता दें जब कोई फाइटर जेट उड़ान भरता है तो उसके कई सारे पार्ट होते हैं और किसी पार्ट में खराबी आने पर बड़ा हादसा होने का डर रहता है। और दोस्तों अब जितने भी अत्याधुनिक फाइटर जेट्स आ रहे हैं उसमें इस तरीके की टेक्नोलॉजी को इंस्टॉल किया जा रहा है। दोस्तों आपको बता दें कि इस तरीके की टेक्नोलॉजी दुनिया के बहुत ही कम देशों के पास है और उसमें चीन पाकिस्तान तो काफ़ी पीछे रहते हैं, जो कि अब आने वाले फ्यूचर के फाइटर जेट है उसमें ये वाले टेक्नोलॉजी होने वाली है। तो दोस्तों इससे होगा क्या कि जब एक तरीके से ये भी उसी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर ही बेस होगा, जो कि जो फाइटर जेट है उसके सभी पार्ट्स पर उसका कंट्रोल रहेगा और यदि कोई भी विमान का जो पार्ट्स है यदि डैमेज होता है तो सीधे जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सीधे मैसेज मेन पायलट को देगा और वो उसको ध्यान रखते हुए अपने हिसाब से फाइटर जेट को कंट्रोल करेगा। क्योंकि दोस्तों बता दें कि जो फाइटर जेट है काफ़ी हाई स्पीड और हाई एल्टीट्यूड पर उड़ते हैं और इसके जो टेम्परेचर है काफ़ी ज़्यादा बढ़ता और घटता रहता है ऊंचाई के हिसाब से। तो उसमें होता क्या है कि जो फाइटर जेट का इंजन है वो डैमेज होने का डर रहता है। तो जो जब इसमें एक हेल्थ चेकअप सॉफ्टवेयर इंस्टॉल रहेगा तो वो मदद करेगा कि कोई भी हादसा होने से पहले उसका एक अर्ली वार्निंग मैसेज भेज देगा पायलट को, ताकि उस हादसे से विमान को बचाया जा सके। और दोस्तों आपको बता दें कि जो एक दूसरी खबर निकल कर सामने आ रही है, डीआरडीओ ने एक पाइथन फाइव मिसाइल का टेस्ट किया, तो उसके बारे में डिटेल में वीडियो अगले वीडियो में इसके जस्ट अपलोड कर दूंगा, आप जाकर के चैनल पर देख सकते हैं। और जो दोस्त चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करें। और दोस्तों आने वाले वक्त में जितने भी मैं अपडेट आने वाला है एमसी पर मैं फुल डिटेल पर वीडियो बनाऊंगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखी रहिएगा ताकि आप तक सभी latest Defence Update सबसे पहले पहुँचे। तो दोस्तों मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।